Hello friends, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल पे। आज हम लोग बात करेंगे Home science की, जिसका क्वेश्चन आप लोग के एग्ज़ाम होने से पहले ही आ चुका है और इसका आप लोग यहाँ से जो भी क्वेश्चन देखेंगे उसको जा कर के सीधे तौर पर आप अपने एग्ज़ाम हॉल में लिख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करेंगे हम लोग ये वीडियो और जल्द से जल्द आप लोग इस वीडियो को पूरा तरीके से देखें। हम लोग आ चुके हैं पहले क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन है, कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि पुरुष एवं महिला दोनों में पाई जाती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका option number B, thyroid. Next question हम लोग की हम लोग का है, कौन सा हार्मोन आपातकालीन हार्मोन के रूप में जाना जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका एड्रेनालाइन। ये हो गया आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, फेलोपियन ट्यूब पाई जाती है, तो ये हो जाएगा आपका तीन का, वो होगा ऑप्शन नंबर बी, महिलाओं में। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे तो टिटेनी का कारण होता है, तो ये चौथा का आपका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, कैल्शियम का बहुत कम स्तर होना। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन भोजन को दूषित नहीं करता है? तो आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से सही सटीक आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, भोजन तैयार करने में स्वच्छता। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, संक्रामक रोग का कारण होता है, तो इसका छः का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, बैक्टीरिया और वायरस दोनों। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, कृषि में रसायनों के अत्यधिक प्रयोग से क्या होता है? तो इसका सातवां का आपका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, मिट्टी प्रदूषण हो जाता है। अगला क्वेश्चन अगला है कि सामान्य प्रसव के बाद स्तनपान स्तनपान कब शुरू कर देना चाहिए? तो आठवां का हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, जन्म के एक घंटे के बाद। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्न में से कौन शरीर से पानी का पानी को बाहर निम्न में से कौन शरीर से पानी को बाहर निकालता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा नौ का, वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, पेट। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, अगला क्वेश्चन है हम लोग का, चाय की पत्ती के लिए कौन सा मानक चिन्ह दिया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दस का, वो होगा आपका option number B, I S I. अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे तो यहाँ है सूखी धुलाई ड्राई क्लीनिंग किया जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी का सूती वस्त्रों का भी ड्राई क्लीनिंग होता है, रेशमी वस्त्रों का और ऊनी वस्त्रों का भी। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, नीला और पीला को मिलाकर कौन सा रंग बनता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बारह का ये हरा रंग। अगला सवाल हम लोग देखेंगे, इनमें से कौन आंतरिक सजावट का सिद्धांत नहीं है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आयोजन। अगला सवाल हम लोग देखेंगे तो कपड़े खरीदते समय किस बात को ध्यान किस बात का ध्यान रखना चाहिए? तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, रंग का भी ध्यान होना चाहिए, अवसर का भी और मूल्य का भी, यानी कि इसका उपयुक्त सभी, यानी ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, गर्मी के मौसम में घर के पर्दों का रंग कैसा होना चाहिए? तो पंद्रह का आपका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, हल्के रंग का। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा कपड़ा कीड़ों द्वारा बनाया जाता है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, रेशम का। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे तो कपड़ों के रंगों के चुनाव को कौन कारक प्रभावित नहीं करता है? तो इसका सत्रह का आपका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए उम्र। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्न में से कौन पोषणहीनता से संबंधित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इनेमिया। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, मासिक वेतन किस आय के अंतर्गत आता है? तो इसका आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा प्रत्यक्ष आय। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे तो प्रत्येक परिवार को अपना भविष्य सुरक्षित करने के लिए क्या करना चाहिए? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी बचत भी करना चाहिए, विनियोग भी करना चाहिए और बजट भी बनाना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, पानी के स्रोतों और शौचालय के बीच की दूरी कितनी होनी चाहिए? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, कम से कम दस मीटर की दूरी होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, खाद्य अपमिश्रण निवारण अधिनियम कब लागू हुआ था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन विकिरण विधि से संरक्षित किए जाते हैं? तो इसका हो जाएगा आपका तेईस का वो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए आलू। अगला सवाल हम लोग देखेंगे तो खाने से पहले हाथ धोने के लिए क्या उपयोग किया जाना चाहिए? तो इसका सही आंसर हो जाएगा चौबीस का, चौबीस का वो होगा ऑप्शन नंबर ए साबुन तथा पानी। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, हल्दी में किस पदार्थ का मिश्रण किया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पच्चीस का वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी मेटालिक पीला रंग। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, इनमें से कौन कपड़े धोने के लिए आवश्यक नहीं है? तो इसके लिए आपका सही आंसर हो जाएगा छब्बीस का वो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी धुलाई मशीन। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे तो राष्ट्रीय बचत प्रमाण पत्र जारी किया जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए डाकघर द्वारा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्न में से कौन शारीरिक विकास के अंतर्गत नहीं आता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी भाषा का। अगला क्वेश्चन है कि दूध को संरक्षित करने के लिए किस विधि का उपयोग सबसे अधिक किया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा आपका बी विसंक्रमण, विसंक्रमण। हाँ, अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे तो डीपीटी का टीका किस बीमारी से बचाता है? तो तीसवा का आपका सही आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी डिप्थीरिया, काली खांसी और टिटनेस, तीनों ही से ही बचाता है, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला है समेकित बाल विकास योजना किसके लिए कार्य करती है? तो इकतीस का आपका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बच्चों एवं महिलाओं के लिए। अगला सवाल हम लोग देखेंगे, साबुन इनमें से किस मिश्रण से बनता है? तो इसका हो जाएगा आपका बत्तीस का वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी से, वसा तथा क्षार से। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, आ, वायु प्रदूषण के लिए कौन सी गैस जिम्मेदार है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सभी, कार्बन डाइऑक्साइड भी है, सल्फर डाइऑक्साइड भी है और कार्बन मोनोऑक्साइड भी है, इसलिए इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले पानी का शुद्धतम रूप क्या है? तो ये हो जाएगा आपका चौंतीस का वो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए वर्षा का पानी सबसे शुद्धतम रूप में मिलता है।
अगला क्वेश्चन है, कौन सा टीका बच्चों को क्षय रोग से बचाता है? तो इसका हो जाएगा आपका पैंतीस का होगा आपका ऑप्शन नंबर डी बीसीजी का टीका। अगला सवाल, इनमें से कौन मौद्रिक आय के अंतर्गत आता है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी मकान का किराया मौद्रिक आय के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन है, एड्स का कारण क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सैंतीस का वो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए वायरस। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, इनमें से कौन सी बीमारी जल प्रदूषण से नहीं होता है? तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा थर्टी एट का वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी मधुमेह। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, इनमें से कौन थकान का लक्षण है? तो ये हो जाएगा आपका उनतीस का वो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी थकान होने से सिर दर्द भी हो सकता है, चक्कर भी आ सकता है और सुस्ती भी रहती है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, इनमें से कौन प्राकृतिक रेशा नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा चालीस का वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी नाइलॉन। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे तो हड्डियों के लिए कौन सा खनिज लवण सबसे अच्छा होता है? इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी कैल्शियम सबसे अच्छा होता है। अगला है, किस आयु वर्ग के लिए आय किस आ, आयु वर्ग के लिए आहार आयोजन की आवश्यकता नहीं होती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फोर्टी टू का वो होगा ऑप्शन नंबर ए नवजात शिशु। नवजात शिशु के लिए आहार आयोजन की आवश्यकता नहीं होती है। अगला क्वेश्चन, पानी में मौजूद सभी कीटाणुओं को मारने के लिए उसे किस तापमान पर उबालना चाहिए? तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए सौ डिग्री सेल्सियस पर। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे तो माँ का दूध प्रदान करता है, तो इसका हो जाएगा आ, आपका जितना भी इसका टोटल ऑप्शन सही है, इसलिए चौवालीस का आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी रोग प्रतिरोग प्रतिकारक हार्मोन और पाचक एंजाइम सभी माँ के दूध से मिलता है। अगला सवाल हम लोग देखेंगे तो इनमें से कौन खाद्य संरक्षण की एक भौतिक विधि नहीं है? तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी पाश्चरीकरण। इनमें से कौन खाद्य संरक्षण की भौतिक विधि नहीं, तो ये गहरी हिमीकरण होगा, ये ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन मानवीय संसाधन नहीं है? तो मानवीय संसाधन अगर देखा जाए तो इसमें कौन है मानवीय संसाधन नहीं, तो वो होगा आपका फोर्टी सिक्स का वो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी समय। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे तो निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ मानव शरीर में ईंधन का काम करता है? तो इसका फोर्टी सेवन का आपका सही आंसर हो जाएगा आपका option number B carbohydrate. Carbohydrate से ऊर्जा हमें प्रदान होती है। निम्नलिखित में से कौन कार्बोहाइड्रेट का एक रूप है? तो इसका स्टार्च, ग्लूकोज, सेल्यूलोज सभी है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे तो इनमें से कौन एक किण्वित यानी खमीरीकृत दुग्ध उत्पाद है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं उनचास उनचास में आपको चार ऑप्शन जो दिए गए हैं, दही, मक्खन और पनीर, सभी किण्वित किया हुआ है, यानी इसलिए इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, कौन सा निवेश सुरक्षित है? तो यहाँ पे इसका सही आंसर हो जाएगा पचास का वो होगा आपका यहाँ पे बैंक में बचत भी, जीवन बीमा और राष्ट्रीय बचत पत्र भी, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे तो इनमें से किस प्रकार के वस्त्र के लिए स्टार्च और नीला नील का उपयोग होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए श्वेत सूती वस्त्र। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में ऊतक का निर्माण किस पोषक तत्व से हुआ है? इसका 52 का आपका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए प्रोटीन से। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन निम्न गुणवत्ता वाली वायु का परिणाम है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 53 का यहाँ पे सिरदर्द भी, श्वसन संबंधी समस्या भी और आंखों में जलन भी, यानी कि इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। इनमें से कौन महिला प्रजनन अंग है? तो यहाँ इसमें प्रजनन अंग है, तो इसमें जो हो जाएगा आपका फिलोपियन ट्यूब भी है, योनि भी है और अंडाशय भी है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस क्रिया में संदूषित जल का उपयोग नहीं करना चाहिए? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 55 का होगा पौधों में पानी देना, उसके बाद वाहनों की धुलाई या खाना बनाना। तो यहाँ पे इसका इसका हो जाएगा सही आंसर ऑप्शन नंबर संदूषित जल का उपयोग नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पे इसका हो जाएगा संदूषित जल का उपयोग नहीं करना चाहिए, तो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी खाना बनाने में। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, खाद्य की स्वीकार्यता निर्भर नहीं करती है, तो इसका हो जाएगा 56 का वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी पर्याप्त मात्रा पर। अगला सवाल हम लोग देखेंगे, इनमें से कौन सी बीमारी भारत में पूरी भारत से पूरी तरह खत्म हो चुकी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका 57 का होगा आप, आपका ऑप्शन नंबर डी गंडमाला। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, अगला क्वेश्चन है पीलिया से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें सबसे स, सबसे सही आंसर है आपका पीलिया रोग जब होता है तो उसमें आपका जो है यकृत लीवर प्रभावित होता है। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन प्रोटीन का सबसे समृद्ध स्रोत है? तो 59 का आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इसमें सबसे प्रोटीन का सबसे ज़्यादा स्रोत है वो सोयाबीन। अगला क्वेश्चन है, परसों प्रसवोपरांत देखभाल का उद्देश्य किसकी मृत्यु को रोकना से बचाना है? तो यहाँ पे इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए और बी दोनों, यानी कि ऑप्शन नंबर सी माता की और नवजात की। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन बैंक का कार्य नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 61 का वो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए ऋण चुकाना। ऋण चुकाना बैंक का काम नहीं है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा कारक परिवार संसाधन को प्रभावित करता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी इसका जो सभी ऑप्शन दिया गया है वो सही है।
अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे तो इनमें से कौन भोजन खराब होने का कारक है? तो इसका आपका कीड़े भी हैं, चूहे भी हैं, सूक्ष्म जीव भी है, तो इसलिए इसका उपरोक्त सभी, उपर्युक्त सभी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन ग्रामीण क्षेत्र में प्रदूषण का कारण है? तो यहाँ पे खुले में शौच करना, प्लास्टिक का उपयोग, गाड़ी से निकलने वाला धुआं, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे तो आहार आयोजन में आवश्यक नहीं है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सिक्सटी फाइव का होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, खाना पकाने का बर्तन। अगला क्वेश्चन है, आहारीय मिलावट में मिलावट के क्या कारण हो सकते हैं? तो इसका आपका सारा ऑप्शन इसका सही है, इसलिए इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे तो गृह सज्जा में कौन सी रेखा का उपयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सिक्सटी सेवन का होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, सभी तरह के लंबवत रेखा का भी, तिरछी रेखा का भी और क्षैतिज रेखा का भी। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सभी वस्त्रों की रानी है? तो इसमें सिक्सटी एट का सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, रेशम के वस्त्र को सभी वस्त्रों की रानी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन द्वितीयक रंग है? तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, हरा। अगला क्वेश्चन है, स्वच्छता संबंधी कौन सी आदत को आपके दैनिक दिनचर्या का हिस्सा होने की आवश्यकता नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, नाखून काटना। तो यहीं पे हमारा ये वीडियो समाप्त होता है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसको लाइक ज़रूर कर दे और अपने दोस्तों में शेयर कर लें और हमारे चैनल पर के साथ बने हुए रहे। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.